सब्सक्राइब जीजिए पुनीता कुकर चानल को प्यादाई गंद भाईए कानाजी की वीडियो की निटिपिशिट भाईए आज हम अपने कानाजी के लिए कि स्पेशल कंबल बनाने वाले वह भी अधिक ठंड के लिए जब बहुत जादा थंड हो जाती उस टाइम के लिए हम यह कंबल बनाएंगे तो उसके लिए हमने दो तरह का उन ले लिया है यह देखिए इस तरीके की फर वाली उन मिलती है और एक हमारे सिंपल उन है तो हमने यह दोनों लिया है जिसे हमारा जो ब्लैंकेट है बल्कुल ब्लैंकेट की तरह रहे और बहुत गरम हो कानाजी को कहीं से भी कोई ठंड ना लगे तो यह हमने इस तरीके से दोनों उनों को ऐसे ले ले लेना है यानि कि एक धागा इसका आपको जो भी कलर अच्छे लगे आप इस तरीके से दो कलर ले लीजी और इनको इस तरीके से हमने साथ साथ जो है चलाना है इसके लिए मैंने नो नंबर का करोश्य लिया है आप इसे अधिक मोटा भी ले सकते हो यानि कि आठ नंबर से भी इसको बना सकते हो अगर आपका हाथ जो है बहुत जादा टाइट है तो इसका हमने चोड़ाई लंबाई जो भी लेना अपने काना जी के बैड के साब से लेना जैसे मेरे छोटे से काना जी है जीरो से एक नमबर काना जी के लिए बैड है मेरा जो चार इंच जो है लंबा बैड है और उसका चोड़ाई जो ह धाइ इंच के करीब है. तो हमने इसी Bit के हिसाब से अपना यह ब्लेंकट बनाना है. तो कि इसको हम अपना जितना भी हमारा चोड़ा बेड है उससे डबल ले ले लेना. जैसे मेरा बेड कानची का धाइ इंच चोड़ा है. तो मैं इसको पांच इंच चोड़ा बनाऊंगी क्योंकि मुझको कुछ इस तरीके से फोल्ड करना है कंबल को तो ये मैंने पांच इंच इतना चेन बना लेना है मैंने कि पांच इंच इसका चोड़ाई हो तो देख लेते हैं कितनी चेन बनती है तो इसको इस तरीके से हमने पहले चेन बना लेनी डबल डबल धागा हम चलाएंगे और इसको हम हाप डबल कुरोशी से बनाएंगे Single crochet से बनाएंगे, तो बहुत मोटा हो जाएगा, और Double crochet से बनाइगे तो थोड़ास मेंः कानंजी को ज्यादा गर्मार्टनी मिलेगी, ठंड लगेगी, तो हाब Double crochet से इसको बनाएंगे, तो हम सबसे पहले इस तरीक़े से chain बना लेंगे, यह एक लंबी जो हमारी बैड से डबल हो जैसे मैंने बताया धाई इंच का मेरा बैड है तो मैं उससे डबल चेन बनाओंगी यानि कि अब इमें गिन नहीं रही हूं देखते हूं इस तरीक से कि 5 इंच में कितना चेन बनता है यह देखी मैंने चेन बनाना बन कर दिया पहले मैं इसको नाप लेती हूं यहां से किनारे से नाप आई तो यह मेरा एक चेन फालतू है मेरा 5 इंच से तो वैसे भी हमने एक चेन फालतू लेना इसलिए मैं इसको नहीं धेड़ूंगी तो गिन लेती हूं मेरी कितना चेन बनी तो आपकी हो सकता है बीस बने आपकी सत्रह में पांच इंच तो वह उनके साब से होगा तो आपकी जितने कानची है जैसे मैंने बताया जितने चोड़ाई बैड की उससे डबल आपको बनाना है तो ये हम हाप डबल करोशिय बनाएंगे तो इसके लिए हम इस तरही के से पहले करोशिय पर दागा लेटेंगे और एक चैन चोड़का दूसरी चैन में हम देखें, स्टिच लेंगे और तीनों स्टिच को एक साथ निकाल देगे यह half double crochet होता है फिर अगली chain में जाएंगे तो हर chain में हम इस तरीके से half double crochet लेंगे इससे बहुत मोटा बनेगा और बहुत ज़्यादा इसमें जाली नहीं आती है जैसे हमारी फर वाली उन है तो बिल्कुल ब्लैंकेट जैसा ही इसको अच्छा फील होएगा यह देखिए जैसे मैंने बताया अगर आपका हाथ टाइट है तो आप मोटा करोशा ले लीजिए नहीं तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट जो हमारा कंबल नहीं बने गई देखिए इस तरीके से तो हम पूरा यहां तक हर एक chain में से हाप डबल करोशा ले ले लेते हैं यह देखिए लास्ट की chain में आ गए हम इस तरीके से हमने लास्ट की chain में भी हाप डबल करोशा ले लिया एक chain लेंगे एक और chain ले लेंगे दो chain लेंगे हम और यहां से ऐसे पलट देंगे फिर हर एक chain में से फिर से हम ये देखे ये पहली चेन हमारी यहाँ पर हम ने लिये यहाँ पर ही पहली चेन है तो इस तरीके से हाप डबल क्रोश्य हम हर एक चेन में से फिर से इसी तरीके से लेंगे ये देखे ये थोड़ा ध्यान रखना है आपके सारे धागे निकलने चाहिए कोई रह न जा जाती तो इस तरीके से देखे बिल्कुल फर वाला हमारा soft soft ब्लैंकेट बनता जाएगा तो यह हमारा इस तरीके से geld हमने बताया कि यह हमारा ऐसे फोल्ड होएगा तो यह हमारे चुडाई है और लंबाई जो हम 4 इंच अपने बैट की और ये हमारी जो है चाड़े 5 इंच क्योंकि थोड़ा सा खुला हो जाता है यहां से मने शुरू किया था तो यह देखिए 5 इंचे थोड़ा से स्टिच खुल जाती है तो यह बाद में ठीक कर लेंगे तो यह हमारा ब्लैंकेट जो हमारा बन गया है यहां से हमसुन नमऻ कर लिए तो इस तरीक से फोल्ड करके कानाजी को सूलाने वाले है यानि कि जैसे मंने जी बैड़ है हमने यहाँ पर यह बैड शीट का काम भी करेगा यह देखे कितना अच्छा मोटा बैड यह हमारा कंबल बना बिल्कुल यह देखे कहीं से इतना जाली नहीं दिख रही और बिल्कुल सॉफ्ट भी है तो यह फर वाली उन से बिल्कुल देखे कितना अच्छा है आप चाहे तो इसको एक रंग से भी बना सकते हैं और कोई भी अपनी पसंद के कलर लगा सकते हैं तो हम इसका भी आउटलेंड करके इसको अच्छा हो और सुंदर बनाएंगे तो यहां पर देखे यह बैड पर जब इतना आ जाएका इस तरीके से तो यहां पर काना जी को आप जब सुलाएंगे तो यह उपर से काना जी के ऐसी कवर होईगा क्योंकि ज्यादा ठंड में तो नहीं जोग नीचे भी गरम बैट शिट बिचाते हैं उपर भी तो जैसे में दिल्ली में रहते हैं दिल्ली में तो भूझ ही ठंड होती है तो इसी दिए मैंने इस तरीके काना जी का कुछ ब्लैंकेट बनाने की कोशिश की है और यह लैंद पूरा हम बैट तक रहें क्योंक है तो हम इसी में क्या है ठोड़ा सा बनाकर इसको डबल कर देंगे जिससे हमारा मोता हो जाए जिससे कि इसमें आप कोटन भर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, या आप इसी तरीके से इसको कर सकते हो, अगर आप अलग से कोई बड़ा मोटा फिलो रखते हो, तो इसमें सही से काना जी को कमफेटेवल नहीं रहता, तो यह बहुत अच्छा रहेगा, तो इसको हम पहले ऐसे बना लेंग पहली चेन में इसी तरीके से, आप डबल करूशे लेंगे, यह देखिए, तो यह हमने आधे तक बनाना है, यानि कि यहां तक आप निशान लगा लिजे, जैसे यहां यह चेन गिल लिजे, जैसे हम भी हमने एक, दो, तीन बना लिए, तो चार, पांच, छे, साथ, आठ, न नो चेन तक हम बनाएंगे, इस तरीके से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और यह नो, यानि कि कंबल का आधा, यह देखिए, यह देखिए, भार को अलग से आधा निकला और दिखाई दे रहा है, तो यहां से फिर हम वापस हो जाएंगे, एक, दो, और यह देखिए, आगे नहीं बना रहे हैं, दसी हम वापस हो गए हैं, और इसी के उपर हम एक लाइन और बना लेंगे, तो आपको जितना बड़ा तक्या बनाना जैसे बड़े आप बड़ा कोई ब्लेंकेट बनाएंगे, तो इसमें हो सकता आपको दो लाइनों की बज़ए, चार लाइने दो लाइने जानी कि जितने बड़े कानाजी होंगे उसी साफ से आपको ये चोड़ाई लंबाई जो है रखनी है ब्लैंकेट की ये मेरे छोटे से इसलिए मैंने सिर्फ दो लाइने बनाकर यहां पर मैं खतम कर दूँगी ये देखिए यहां से दो लाइने बन करके आप यहां से ऐसे सिलाई कर देंगे ये देखिए अपर हम इसको बंद कर देते हैं यहां पर हम कोई अच्छा ब्राइट कलर का जो है दागा लगाएंगी जिससे के हमारी आउटलें वगरा दिखाई दे चाहे तो आप सेम कलर का दागा लगा सकते लेकिन हम यहां पर थोड़ा सा डाक शेड को और अच्छा सा कलर लेके इसको करते हैं यह देखिए हमने ब्लू कलर ले लिया है इसी से हम जो आउटलेंगे और यह हमारा पिलो वाला इसको भी हम आउटलेंगे जिससे कि हमारा पिलो अलग से इस तरह के से दिखाई दे तो इसके अंदर आप च तो यह आपके उपर है आप चाहे कितना भी बड़ा यह मोटा फिलो बना सकते हैं तो अब हम यहाँ पर आउटलेंगे करना शुरू करते हैं तो कहीं से भी आप देखिए मैं यहां से किनारे से करना शुरू कर देती हूँ अब मैंने 10 नंबर का क्रोश्या ले लिया है क्यो से पहले हम हर एको चेन हमारी स्टिच है लंपी यह देखिए double पे उसमें से हर एक स्टिच में से हथ रहे ह्में सैます हम ये लिए एक बार ले लिया और सी में से हम दूसरी बार ले लिया तो हर स्टिच मेंसे हम दौ-दौ बार ऐसे लेंगे जिससे कि हमारे जे आॉट लेन डिखाई दे अच्छे से क्योंकि हमारा कंबल बहुत मोटा है ये देखिए इस तरीके से हम यहाँ से बनाना शुरू करेंगे यहाँ से बनाकर इस तरीके से पूरा यहीं पर आके हम खतम कर देंगे तो यह देखिए हर एक स्टिस जो भी हमारी उसमें से हम दो दो बार इस तरीके से लेते वे आगे जाएंगे यह देखे हम नेहां पर रखे हम साइटय के स्छिश थी समें दो दो बार लिया। यह दो दो बार लिया। इस संगल समेड ने, हारे सीठाइड़ दबल क्रोशिया कोज भर ने दो से हम 4 स्छारे कम लेंगे। 3 और यह 4 इस तरीक इसे के से में हैं पर यह चार स्टिच लेनी है और फिर से रहें हम यह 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 एक Nasıl से हारी चेंट 뚜़ और स्ट हैं तो आर एक चेंट में से एक आप देना है Su Sेरम कि हमार।ong नेंसे हरेक चेंट हुर यहां कर दिया यहां तक हम खतम कर देंगे इसको तो यह हमारा कुछ इस तरीके से निजल युटा सकते हो तो जैसे हमारे छोटे से कानाजी है तो मैंने अपना कुछ बना रही थी अपने कानाजी के लिए तो सोचा आप लोगों के साथ भी शियर कर लिया जाए तो यह हमारा कुछ इस तरीके से बना है यह हमारी सीधी साइड है जब हम इसको बिस्तर को लगाएंगे तो यह पिलो वाला साइड हमारा नीचे आएगा और यह हमारा उपर से कवर होएगा तो आप चाहिए तो अलग से यहाँ पर तकिया बना कर भी रख सकते हो और नहीं तो मैंने जैसे बता है यहां पर बीच में कोई कोटन भर सकते हैं हम रूई वेगर तो वह तो दोने में थोड़ा सा भारी हो जाता है फाइबर का रूई आप इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपके पास वह नहीं है तो आप यह जो उन हमन ले लिजिए और इसको आप ऐसे करके जब हम यहां से सिलेंगे तो यह देखे तकिया की तरह उपर की तरफ हो जाएगा रिस दोने में भी होतारा मता है यानि कि आपको कोई दिक्कत नहीं है जैसे उन है वैसी अंदर भी उन है ऐसे कोई अलग से कोई चीज हमने नहीं भरा अएसे सिलना शुरू करेंगे सेम कलर का हूंन लेके यह देखे जिससे नजर नहीं आय आया कि यह देखिए इस तरीके से यहां पर इसको दबाते वे यह देखिए क्यों कि हमारे तकी आए यही हमने बनाया है हलका सर नेचे से ऐसे लेना है तुरपाई की तरफ आपको इस तरीके से करना है जैसे तुरपाई करते हैं नेचे से एक टांका लिया और उपर से फिर इस तरीके से यहां से यहां तक हम इसको सिल देंगे यह धेखिए अलग से हमारा तक्या बन गया है यह को अर्व में से अलग से सरम तक्या भी लगाए मैंने जो है क्रोशी से पहले भी एक सोफा कम बैड बनाया है जिनके पास बैड नहीं होता तो इसमें मैंने बैड भी बनाया इसका लिंक भी मैं इसी वीडियो के नीचे जो डिस्क्रेप्शन पर दे दूगी तो चली है तो हमारा इतना बन गया इसको थोड़ा समया से भी को यहां लिटा कर आप इस तरीके से जो गोदी में लेने में इजी रहता है तो और बहुत मलब कि यहां से बच्चे को हवा भी लगता है तो बहुत अच्छा रहता है आप न्यूबोन के लिए भी इसी तरीके का ब्लैंके बना कर त्यार कर सकते हैं यह देखिए अब यहां देखिए जो स्टिच है यहां पर धीरे-धीरे एक-एक आपको ऐसे उठाना ही देखिए ऐसी तो सिंगल करोश्या लेंगे हम यहां थोड़ा सा हम बड़ा मोटा करोश्या ले लेते हैं क्योंकि बारिक ज्यादा दिक्कत कर रहा है यह देखिए यहां से यहां तक हमने बना लिया अब यहां पर एक लाइन और हम जो है लेस की तियार करेंगे तो यहां हम किनारे पे पोज़ गए हैं यहां से देखिए एक chain छोड़कर दूसरी chain में हम जो ए यह double crochet ले रहे हैं यह एक बार यह एक बार double crochet लिया तो ऐसे हम 5 बार इसमें से double crochet ले ले लेंगी 2 3 4 और यह 5 यह 5 बार हमने double crochet ले लिया है और ये chain छोड़कर अगली chain में से silippy stitch ये देखे इस तरह के से तो ये कुछ लेस है इस तरह के से गोल गोल जाएगी फिर एक chain छोड़कर दूसरी chain में से पांच बार double crochet लेंगे एक दो तीन चार और ये पांच आपको अगर ये ज़्यादा बड़ा बनाना है तो आप पांच से साथ तक के बीच में आप ये जो double crochet ले सकते हूँ लेकिन ये मेरे छोटे से कानाजी के लिए बना रही हूँ इसलिए में बहुत जादा नहीं बना रही पांच stitch बना रही हूँ फिर एक chain ये देखिए यहाँ पर हमने पांच पर लिया ये chain छोड़कर दूसरी chain में से silly stitch ये देखिए इस तरीके से और फिर एक chain छोड़कर दूसरी chain में से पांच पर double crochet यानि कि जब भी हम कोई भी stitch लेंगे तो एक chain छोड़ देंगे इस तरीके से हम चारों तरफ जो है बना लेंगे ये देखिए तीन चार और ये पांच फिर एक chain छोड़ा दूसरी chain में से slip stitch फिर एक chain छोड़ा दूसरी chain में से पांच बार double crochet इस तरीके से हमारे देखिए गोल गोल लेज बनके त्यार हो जाएगी और हमारा चोटा बनके ट्यार हो गया है कि इनन्हां हमने हैवी यह इस तरीके से वह आप यूज कर सकते हैं जैसे 2ẹ user kane कना जी कह बना ने बैट शीट के साथ बना है इसलिए इसलिए पहली लगाया है तो इसथ तक्या पिसर रखंगे आराम सी कना जी कहां इसे इस त्रीके से तो अब टो ज़द के लिए थारा हमारा कंबल बनके तियार है तो मुझे उमीद है आपको ये कुछ नए डिजाइन का कंबल पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को जरूर लाइक किजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद रादे रादे